प्रिय मित्रों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Study with Pradeep पे। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम लोग जो है जीएस महायुद्ध के तहत उस प्रश्नों को हल करते हैं जो कि किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए होते हैं। तो इसमें अध्यायवार चैप्टरों का अध्ययन किया जाता है और आज का जो अध्याय है आपका वो है 19वीं सदी के धार्मिक और सामाजिक आंदोलन। आप जानते हैं यहाँ से दो तीन प्रश्न हर एक एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, चाहे वो पीसीएस हो, चाहे समीक्षा अधिकारी हो, चाहे वो आपका यूपीएसआई हो, चाहे समस्त परीक्षाओं में किसी भी प्रकार की परीक्षा हो, तो यानी ए ग्रेड से लेकर के सी ग्रेड डी ग्रेड तक सब में परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं, सबके लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए आज हम कुछ प्रश्नों को हल करते हैं, देखते हैं क्या क्या दिया गया है इसमें। तो सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है जिसको बारे में हम लोगों को हल करना है। देखिए कई बार पूछा गया यह प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? आपसे पूछा जा रहा है सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की थी, तो आप कह देंगे गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। अगला प्रश्न आपका है, राजा राममोहन राय ने निम्न में से किसका विरोध नहीं किया था? कह रहा है किसका विरोध राजा राममोहन राय ने नहीं किया था। ठीक है, यहाँ पे नहीं शब्द दिया गया, किसका विरोध नहीं किए थे। तो राजा राममोहन राय बाल विवाह का भी विरोध किए थे और इस सती प्रथा का भी विरोध किए थे, मूर्ति पूजा का विरोध किए थे, लेकिन पाश्चात्य शिक्षा का विरोध उन्होंने नहीं किया था। तो पाश्चात्य शिक्षा यहाँ पे आपका आंसर हो जाता है, पाश्चात्य शिक्षा का विरोध उन्होंने नहीं किया था। ये बानवे में पूछा गया प्रश्न है। वर्ष अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय धर्मों की संसद से किसका नाम जुड़ा हुआ है? तो आप इसके बारे में बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, स्वामी विवेकानंद है, जिसके जन्मदिन पे 12 जनवरी को विश्व युवा, जिसके जन्मदिन 12 जनवरी को क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। और 12 अगस्त को विश्व युवा दिवस या अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। याद रखिएगा कि 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस और 12 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। निम्न महापुरुषों में से कौन भारतीय जागृत के जनक, कौन भारतीय जागृत का जनक कहलाता है? तो आपको बताना है कौन ऐसे हैं जो भारतीय जागृत के जनक कहे जाते हैं। तो जल्दी से आप बता दीजिए भारतीय जागृत के जनक किसे कहा जाता है। तो आपका आंसर सही जा रहा है, आप क्या बता रहे हैं? राजा राममोहन राय को, और यही आंसर आपका सत्य और सटीक है। इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? प्रश्न कह रहा है कौन सा कथन सही नहीं है, सही नहीं है उसे आपको बताना है। तो सन अठारह सौ उनतीस में विलियम बेंटिंक ने सती प्रथा को कानून बनाकर अपराध घोषित कर दिया। ये बात एकदम सत्य है कि अठारह सौ उनतीस में विलियम बेंटिंक ने सती प्रथा को कानून द्वारा अपराध घोषित कर दिया, ये बात हंड्रेड परसेंट सत्य है। सन अठारह सौ छप्पन में सरकार ने कानून बनाया जिसके अनुसार हिंदू विधवा पुनर्विवाह कर सकती हैं। ठीक है, सन 1875 में स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा आर्य समाज की स्थापना की गई, ये भी बात आपकी सत्य है। राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा का समर्थन किया था, ये बात आपकी गलत है। और आपसे पूछ रहा कौन गलत है, तो यही गलत है, इसलिए आपका आंसर क्या होगा, यही सही हो जाएगा। आगे बढ़ जाते हैं, सुमेलित करना है और इस तरह से सुमेल करने के लिए हर एक एग्जाम में पूछा जाता है, प्रश्न महत्वपूर्ण होते हैं। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे कैसे सुमेलित करना है। प्रार्थना समाज, प्रार्थना समाज को आपको बताना है, रामकृष्ण मिशन बताना, सत्य शोधक समाज बताना है और Mohammedan Anglo Oriental College Aligarh बताना है। ठीक है, तो सबसे पहले प्रार्थना समाज की बात कर लें। प्रार्थना समाज जो किससे संबंधित है, महादेव गोविंद रानाडे से संबंधित। किससे? महादेव गोविंद रानाडे से संबंधित है। उसके बाद रामकृष्ण मिशन, आप जानते हैं रामकृष्ण मिशन स्वामी विवेकानंद से संबंधित है, अट्ठारह सौ सत्तानवे में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, उसके बाद आगे बढ़ जाते हैं तो दो तो हो गए आपके। उसके बाद सत्य शोधक समाज ज्योतिबा फूले से संबंधित है। किससे संबंधित है? ज्योतिबा बाई फूले से। और Mohammedan Anglo Oriental College Sir Syed Ahmad Khan, जिसे ए एम यू भी कहा जाता है, तो इनसे संबंधित है। तो प्रश्न को मिलाते हैं तो एक का आपका दो हो जाएगा, तो इस प्रकार से एक का दो तो एक ही ऑप्शन में, इसलिए ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाता है, करेक्ट ऑप्शन हो जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ जाते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। ठीक है, तो सूची एक और सूची दो को सुमेलित करना है। यहाँ पे फिर दिया है प्रार्थना समाज, प्रार्थना समाज का क्या हो जाएगा, रानाडे हो जाएगा। प्रार्थना समाज का क्या हो जाता है, रानाडे हो जाता है। ब्रह्म समाज, ब्रह्म समाज आप जानते हैं राजा राम मोहन राय से संबंधित है। ब्रह्म समाज किससे संबंधित है, राजा राम मोहन राय से संबंधित है। आर्य समाज दयानंद सरस्वती से संबंधित है। आर्य समाज किससे संबंधित, दयानंद सरस्वती से। और रामकृष्ण मिशन किससे संबंधित है, विवेकानंद से संबंधित है। प्रार्थना समाज किससे हो गया, रानाडे से हो गया। ठीक है, उसके बाद ब्रह्म समाज राजा राम मोहन राय से हो गया। आर्य समाज किससे हो गया, आर्य समाज दयानंद सरस्वती से हो गया। कृष्ण समाज रामकृष्ण मिशन किससे हो गया, विवेकानंद से हो गया। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। अगला प्रश्न आपका स्क्रीन पे है, किसके द्वारा मंदिरों में प्रवेश के अधिकार की मांग को प्रस्तुत, तो कह रहा है किसके द्वारा मंदिरों में प्रवेश के अधिकार की मांग की प्रस्तुत के कारण 1899 में तिरुवेल तिरुनेलवेली में भयंकर दंगे हुए थे, तो वो आपका नाडार से संबंधित है। किससे संबंधित है, नाडार से संबंधित है। महाराष्ट्र के किस सुधारक को लोकहितवादी कहा जाता है? कह रहा है महाराष्ट्र के किस सुधारक को लोकहितवादी के नाम से भी जाना जाता है, लोकहितवादी कहा जाता है। तो इसके बारे में आपको बताना है। तो कौन है, गोपाल हरि देशमुख है। कौन है, गोपाल हरि देशमुख है, याद रखिएगा। देखिए प्रश्न पूछा गया है, यूडीए में भी पूछा गया है, तो इस प्रश्न को आप गौर से देख लीजिए। आगे बढ़ जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन आत्मीय सभा के संस्थापक है? आत्मीय सभा के संस्थापक आपसे पूछा जा रहा है, प्रश्न इंपॉर्टेंट है ये भी। आत्मीय सभा के संस्थापक आपको बताना है। आत्मीय सभा के संस्थापक आप जानते हैं राजा राममोहन राय ही है। आत्मीय सभा के संस्थापक कौन है? राजा राममोहन राय हैं। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की थी। किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने की थी। स्वामी विवेकानंद ने नाम रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस वर्ष की थी? तो आपको ये बताना है।
किस वर्ष में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई थी? तो आप कहेंगे अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई थी। निम्नलिखित में से किस वर्ग को सर्वप्रथम पश्चिमी सभ्यता ने प्रभावित किया था? कह रहा कौन सा ऐसा वर्ग है जिसे सबसे पहले पश्चिमी सभ्यता ने अपने गिरफ्त में लिया और पश्चिमी सभ्यता ने उसे क्या क्या प्रभावित किया? तो इसके बारे में आपको बताना है। तो कौन सा ऐसा वर्ग है इसके बारे में आपको आंसर करना है। तो वह वर्ग आपका है शिक्षित हिंदू मध्यम वर्ग। कौन सा वर्ग है? शिक्षित हिंदू मध्यम वर्ग है जिसे सबसे पहले पश्चिमी सभ्यता ने अपने गिरफ्त में लिया। अगर आप गौर करेंगे तो आज के दौर में भी वही है, पश्चिमी सभ्यता सबसे ज़्यादा किसमें है? तो हिंदू वर्ग में है, वो भी शिक्षित हिंदू वर्ग में है, जो कम शिक्षित हैं और भी, भी अपनी संस्कृति और सभ्यता का पालन करते हैं। लेकिन जो थोड़ा सा पढ़ लिख लिए हैं, थोड़ी सी नॉलेज हो गई है, थोड़ा सा अगर उनको ज्ञान हो गया है तो फिर धर्म से कोई मतलब नहीं है, उनसे पूजा पाठ इत्यादि से कोई मतलब नहीं है। तो ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र कुछ भी हो तो उनसे थोड़े से अपने कर्म पथ, जो उनका धर्म पथ है, उससे हट करके वो अपने कर्म पे ही फोकस करने लगते हैं, जो कि पाश्चात्य शिक्षा का एक कल्चर है। और उनमें फिर नंगापन आने लगता है, अनेक प्रकार की कुरीतियाँ आने लगती हैं, जो कुरीतियाँ नहीं होनी चाहिए, जो भारतीय सभ्यता और संस्कृति के एक परिचायक नहीं है, लेकिन उस अनेक प्रकार की कुरीतियाँ आने लगती हैं। और किसी ने कहा ना कि बड़ा हो, बड़े लोगों को देख करके अब दिल छोटा होने को सोचता है, छोटा ही रहने को सोचता है, तो वही है, बड़े-बड़े महलों में छोटे-छोटे गलतियाँ होती रहती ना, तो बड़े-बड़े लोगों में बहुत बड़ी-बड़ी खामियां होती हैं, लेकिन उन खामियों को उनके नाम और फेम के आगे डूब जाता है। तो कहीं ना कहीं हिंदू समाज इससे तब भी प्रभावित हुआ था, आज भी पश्चात कल्चर से प्रभावित हो रहा है। जबकि वहीं पर अगर मुस्लिम समाज को देख लिया जाए तो आज भी वो सैयद को मानते हैं, आज भी अपने धर्म को मानते हैं, अपने धर्म के अकॉर्डिंग आज भी वो बहुत ज़्यादा, जैसे पर्दा प्रथा हो चाहे जो भी चीज़ें हैं, उन चीज़ों पर बहुत फोकस करते हैं, अपने धर्म को मान्यता देते हैं। तो कहीं ना कहीं ये सभ्यता जो यहाँ पे पनपी वो सबसे ज़्यादा किस पे पनपी, तो वो शिक्षित हिंदू मध्यम वर्ग में। जो शिक्षित हिंदू उच्च वर्ग था ऑलरेडी वो सभ्य था, लेकिन जो मध्यम वर्ग था वो सभ्यता से हट करके पाश्चात्य कल्चर पे ज़्यादा विश्वास करना शुरू कर दिया। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में नौ हिंदूवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि थे। कह रहा 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में नौ हिंदूवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि थे, तो कौन थे सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि, उनके बारे में आपको बताना है कि कौन थे, तो उनके बारे में आप बता देंगे कौन थे, स्वामी विवेकानंद थे, जो बहुत सारे लोगों के प्रेरणा स्रोत भी हैं। यमसी सीतलवाड़, बी एन राव तथा अल्लाद कृष्णा स्वामी अय्यर प्रख्यात सदस्य थे। किसके प्रख्यात सदस्य थे, तो इनके बारे में आपको बताना है कि ये तीन लोग हैं जो कि यमसी सीतलवाड़, बी एन राव और अल्लाद कृष्णा स्वामी अय्यर एक किसके जो है प्रख्यात सदस्य थे, तो इनके बारे में आपको बताना थे। प्रख्यात सदस्य थे सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के। किसके थे? सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के। और एक यहाँ पे वो दिया गया है जिसको आपको बताना है कि इसमें कौन सुमेलित नहीं है, यानी तीन ठो सुमेलित हैं, एक कोई ऐसा है जो सुमेलित नहीं है। तो ए पांडुरंग जो है प्रार्थना समाज, ये आपका सही है। उसका दयानंद सरस्वती आर्य समाज, ये भी आपका सही है। राजा राम मोहन राय आदि ब्रह्म समाज नहीं, ब्रह्म समाज होता सही होता, तो ये आपका गलत है। और उसके बाद विवेकानंद रामकृष्ण मिशन, तो आपका जो सही नहीं है, सुमेलित नहीं, उसे बताना है, तो ये आपका सुमेलित नहीं है। आप ब्रह्म समाज होता तो सुमेलित हो जाता।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ जाते हैं। सूची एक सूची दो को सुमेलित करिए और नीचे दिए गए कोट के उत्तर के माध्यम से चयन करना है। थोड़ा सा ये बड़ा है तो मैं आपको पढ़ सुना दे रहा हूँ, आपको स्पष्ट दिख नहीं रहा होगा। तो देखिए यहाँ पे दिया गया राजा राम मोहन राय दिया गया है, केशव चंद्र सेन दिए गए हैं, दयानंद सरस्वती दिए गए हैं, रामकृष्ण मिशन दिए गए हैं। उनके कुछ कथन है जिसको आपको मैच कराना है। लोअर पीसीएस का प्रश्न है और इसको हम लोग एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले राजा राम मोहन राय की बात करें तो यह कहा कि हिंदू धर्म का शुद्धतम रूप उपनिषद में निहित है। राजा राम मोहन राय ने क्या कहा कि हिंदू धर्म का जो शुद्धतम रूप है वो किसमें है, उपनिषद में निहित है। ठीक है, उसके बाद दूसरा जो आता है वो आता है आपका केशव चंद्र सेन का नंबर आता है। और केशव चंद्र सेन किसको कहते हैं, यह कहा कि केशव चंद्र सेन ने यह कहा कि ब्रह्मवाद को विश्व का धर्म बनाना चाहिए। ब्रह्मवाद को क्या कर देना चाहिए, विश्व का धर्म बना देना चाहिए। दयानंद सरस्वती ने कहा कि दयानंद सरस्वती ने कहा कि हिंदू धर्म की पहचान वेदों में स्थापित धर्म से है। और लास्ट में रामकृष्ण मिशन, रामकृष्ण परमहंस इस पर जोर दिए कि ईश्वर तक पहुंचने के कई मार्ग हो सकते हैं, यानी ईश्वर तक पहुंचने के लिए एक ही मार्ग नहीं, बहुत प्रकार के मार्ग हैं, जिस किसी भी मार्ग से आप ईश्वर तक जा सकते हैं। जैसे आपको कहीं जाना होता तो आप अनेक मार्ग चूज कर सकते हैं, उसी प्रकार से अनेक मार्ग हैं, आप ईश्वर तक पहुंच सकते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग आपका जो ऑप्शन सही हो जाता है उसमें ऑप्शन डी आपका सही हो जाता है। उसके बाद आगे बढ़ जाते हैं। निम्न में से किस व्यक्ति ने सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किया और हिंदी को राष्ट्रभाषा माना? तो कह रहा कौन ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने सबसे पहले स्वराज शब्द का प्रयोग किया और हिंदी को राष्ट्रभाषा माना, उसके बारे में आपको बताना है। तो जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर कौन सही होता है। तो आप जानते हैं और आपने कई बार पढ़ा है, तो इसके बारे में आप जल्दी से बता दीजिए ये आंसर आपका कौन सही होगा। तो यहाँ पे स्वामी दयानंद हैं। स्वामी दयानंद ने सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किया था और हिंदी को राष्ट्रभाषा माना था स्वामी दयानंद ने। दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित है। दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित जो धर्म था या जो समाज था, उस समाज का नाम क्या है आपको ये बताना। दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित समाज का नाम हो जाता है, क्या हो जाता है, आर्य समाज। उसके बाद ब्रह्म समाज का सिद्धांत आधारित है। कह रहा है ब्रह्म समाज का सिद्धांत किस पर आधारित है, तो इसके बारे में आपको बताना है। ब्रह्म समाज का जो सिद्धांत है वो किस पर आधारित है, तो ब्रह्म समाज का जो सिद्धांत है वो किस पे आधारित है, जल्दी से बता दीजिए। तो वो किस पे आधारित है, एक देववाद पर आधारित। किस पे आधारित है, एक देववाद पर, मतलब देवता एक ही होते हैं उस पे आधारित है। और उसके बाद बाल विवाह प्रथा को नियंत्रित करने हुए तो अठारह सौ बहत्तर में सिविल मैरिज एक्ट ने लड़कियों के विवाह की न्यूनतम उम्र निर्धारित की। कह रहा है कि जो अठारह सौ बहत्तर में सिविल मैरिज एक्ट आया था, अठारह सौ बहत्तर के समय में अठारह सौ इकहत्तर में पहली जनगणना हुई थी। आपको याद होगा ये प्रश्न लॉर्ड रिपन का काल है, और अठारह सौ इकहत्तर में पहली जनगणना हुई थी और अठारह सौ इक्यासी से अठारह सौ बहत्तर में पहली जनगणना हुई थी, अठारह सौ इक्यासी से आपके नियमित जनगणना होनी शुरू हुई थी, ठीक है। तो थोड़ा सा मिला लीजिएगा। तो यहाँ पे बात कर रहे थे अठारह सौ बहत्तर में सिविल मैरिज एक्ट आया था। सिविल मैरिज एक्ट में लड़कियों के विवाह की न्यूनतम उम्र निर्धारित कर दी गई थी, उससे कम बच्ची का शादी और उससे कम लड़की की शादी नहीं कर सकते हैं। तो वो उम्र कितनी निर्धारित की गई थी उसके बारे में आपको बताना है। तो वो उम्र थी चौदह वर्ष, चौदह वर्ष से कम उम्र की लड़की की शादी करना वर्जित था उस समय, हालांकि इस समय एज बढ़ा दी गई है। अठारह सौ छप्पन में निम्नलिखित कानून पारित हुआ। कह रहा है अठारह सौ छप्पन में कुछ कानून पारित हुए थे, उसके बारे में आपको बताना कौन सा कानून पारित हुआ था। तो यहाँ पर देखिए कौन सा कानून पारित हुआ था, सती निषेध रेगुलेशन। सती निषेध रेगुलेशन पारित हुआ था जिसमें सती प्रथा पर रोक लगा दी गई थी। और, और क्या पारित हुआ था, और जल्दी बताइए क्या पारित हुआ था। तो धार्मिक असुविधा कानून, हिंदू विवाह, हिंदू विधवा पुनर्विवाह योजना और उसके बाद राज हड़पने का सिद्धांत। तो जल्दी से बताइए अठारह सौ छप्पन में क्या क्या पारित हुआ था। तो अठारह सौ छप्पन में दो चीज़ें पारित हुई थी, धार्मिक असुविधा कानून और सती निषेध रेगुलेशन, यानी आपका बी ऑप्शन हो जाता है सही। आगे बढ़ जाते हैं, निम्नलिखित में से निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, थोड़ा सा बड़ा है आपको दिखाई नहीं पड़ेगा, चलिए हम पढ़ के सुना रहे हैं। तो इसमें आप देखेंगे आईएएस का प्रश्न है, दो हज़ार एक में पूछा गया। आर्य समाज की स्थापना अठारह सौ पैंतीस में हुई थी, जी नहीं ये बात गलत है। उसके बाद लाला लाजपत राय ने आर्य समाज के उस, नहीं ये भी गलत है। केशव चंद्र सेन के नेतृत्व में ब्रह्म समाज ने नारी शिक्षा के लिए आंदोलन चलाया था, ये तो बात सत्य है। उसके बाद विनोबा भावे ने शरणार्थियों के काम करने के लिए सर्वोदय समाज की स्थापना की थी। तो इस प्रकार से ऑप्शन नंबर थ्री और फोर, यानी ऑप्शन नंबर थ्री और फोर आपके सही हो जाते हैं और ऑप्शन हो जाता है आपका डी करेक्ट हो जाता है। राधा स्वामी सत्संग के सदस्य कौन थे? राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे? तो आपको बताना संस्थापक कौन थे राधा स्वामी, राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक के बारे में आपको बताना है कि राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे। जल्दी से बता दीजिए, शिव दयाल साहब थे। कौन थे? शिव दयाल साहब थे राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक थे। उसके बाद आगे बढ़ जाते हैं, अगला है शारदा एक्ट संबंधित था। शारदा एक्ट किससे संबंधित था इसके बारे में आपको बताना। शारदा एक्ट संबंधित था बाल विवाह प्रतिबंध से। किससे? बाल विवाह प्रतिबंध से संबंधित था। शारदा एक्ट किससे संबंधित था? बाल विवाह से संबंधित था। बस इतना याद रख लीजिए कि शारदा एक्ट किससे संबंधित था, बाल विवाह से। आगे बढ़ जाते हैं, देव समाज की, देव समाज का संस्थापक निम्न में से कौन था? तो देव समाज का संस्थापक निम्न में कौन था आपको बताना। देव समाज के बारे में बताना है कि देव समाज के संस्थापक कौन थे। जल्दी से बता दीजिए, ट्वेंटी एट का क्वेश्चन है आपका, आंसर दीजिए। देव समाज का शिव नारायण अग्निहोत्री कौन थे? शिव नारायण अग्निहोत्री। देव समाज के संस्थापक कौन थे? शिव नारायण अग्निहोत्री।
जैसा कि आप जानते हैं इस प्रकार का ro aro में पूछा जाता है। और मैं फिर आपको एक बात कंठस्थ करा दूं कि 2016 के ro aro का पेपर तेरह दिसंबर, तेरह सितंबर को, सॉरी, तेरह सितंबर को सुनिश्चित कर दिया गया है। आप अपनी तैयारी में लग जाइए और प्रश्नों की श्रृंखला लगातार करते रहिए। आपके हिंदी में अनेक शब्दों की एक शब्द की दो श्रृंखलाएं, विलोम की एक श्रृंखलाएं और शुद्ध वर्तनी की एक श्रृंखला, और उसके बाद आपकी जीएस की दूसरी श्रृंखला है। तो लगातार आपके लिए वीडियो जारी किए जा रहे हैं जो वीडियो आपके लिए हितकर होंगे। तो यहाँ पे मैं आपको बता रहा था कि अगर आपको और कोई प्रॉब्लम है इससे ro aro से संबंधित, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में नंबर दिए गए हैं, उस पर व्हाट्सअप करके आप पूछ सकते हैं, तो उसके बारे में आपको जानकारी दे दी जाएगी। तो यहाँ पे हम लोग बात कर रहे थे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगला प्रश्न आपका ट्वेंटी नाइन्थ का है। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों में नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन करना, यानी सूची एक और सूची दो को सुमेलित कर देना। यहाँ पे कुछ चीज़ें दी गई हैं और उसके बारे में आपको बताना, जैसे ब्रह्म समाज का मुख्यालय आपको बताना, जल्दी से बता दीजिए। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है, ट्वेंटी नाइन का क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए। ब्रह्म समाज, ब्रह्म समाज कलकत्ता, ब्रह्म समाज कहाँ से हो गया? कलकत्ता से हो गया। उसके बाद आगे बढ़ जाते हैं, ब्रह्म समाज हो गया कलकत्ता से। और उसके बाद आपका दूसरा मानव धर्म सभा, मानव धर्म सभा आपकी कहाँ से हो गई? मानव धर्म सभा सूरत से, मानव धर्म सभा सूरत से। उसके बाद आपका है मानव धर्म सभा सूरत से। उसके बाद आपका है आर्य समाज मुंबई, और उसके बाद नदवा उल उलमा लखनऊ से। तो ये प्रश्न अलग से भी पूछा गया, नदवा उल उलमा किससे संबंधित है? लखनऊ से, चूंकि वो यूपी के स्पेशल पेपर में ये सब चीज़ें ऑलरेडी पूछ ली जाती हैं। किसने कहा कि यदि भगवान अस्पृश्यता को सहन करते हैं तो मैं उन्हें कभी भगवान नहीं मानूंगा? कह रहा है ये किसका कथन है कि अगर भगवान अस्पृश्यता, जैसा कि आप जानते हैं भारतीय संविधान के अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता उन्मूलन की बात कही गई है, यानी जब मूल अधिकार आप पढ़ेंगे तो अनुच्छेद सत्रह मूल अधिकार आप जानते हैं, अनुच्छेद बारह से लेकर के पैंतीस तक मूल अधिकार के बारे में चर्चा की गई है। इसके बाद का दूसरा वीडियो आपका उद्देश्य का नागरिकता और मूल अधिकार से उद्देश्य का नागरिकता से संबंधित आपका वीडियो डाला जाएगा। उसके बाद तो मूल अधिकार का भी वीडियो आपको पड़ेगा। तो मूल अधिकार में जब आप जाएंगे तो मूल अधिकार बारह से पैंतीस तक के मूल अधिकार का चर्चा किया गया, और जैसे अनुच्छेद सत्रह पढ़ेंगे तो वहाँ पे कहा गया अस्पृश्यता उन्मूलन के बारे में कही गई, यानी छुआछूत का उन्मूलन करना है, और उसके लिए कुछ जुर्म के भी प्रावधान किए गए कि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपसे कुछ जो है दंड के रूप में लिया जाता है, वसूला जाता है। तो यहाँ पे कह रहे हैं कौन ऐसा पहला व्यक्ति था जिसने एक कहा अगर भगवान अस्पृश्यता को मानते हैं तो मैं सिर्फ भगवान को नहीं मानूंगा, ऐसा कौन है? तो उन्होंने बाल गंगाधर तिलक हैं जिन्होंने कहा था कि इस बात को।
महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज का मुख्य संचालक कौन था? कह रहा है महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज का जो मुख्य संचालक कौन था उसके बारे में बताना है। महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज का मुख्य संचालक कौन था, तो जल्दी से बता दीजिए कौन था, तो जल्दी से बताइए, तो इसका आंसर हो जाएगा M G Ranade, M G Ranade. उसके बाद आगे बढ़ जाते हैं, महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज का मुख्य संचालक कौन था? एम जी रानाडे। और निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित है? कह रहा है चार दिए गए हैं, चार में बताना कि एक ही कोई है जो सही सुमेलित है, बाकी तीन के तीन क्या है, गलत है। तो सही सुमेलित वाले को आपको चयन करना है, तो सही सुमेलित वाले को चयन करके आपको बताना है। भारतीय ब्रह्म समाज, राजा राम मोहन राय, तत्वबोधिनी सभा, केशव चंद्र सेन, उसके बाद सत्य शोधक समाज, देवेंद्र नाथ टैगोर और the servant of India society Gopal Krishna Gokhale. तो आपको बताना कि इसमें कौन सुमेलित हैं, तो आप कह देंगे the servant of India of society, the servant of India society Gopal Krishna Gokhale, यही सही है, बाकी सभी गलत हैं। भारत के पुनर्जागरण आंदोलन का अग्र अग्रणी दूत किसे माना जाता है या पुनर्जागरण का दूत किसे माना जाता है, ऐसे करते हैं तो पुनर्जागरण का दूत किसे माना जाता है, तो आप कहेंगे राजा राम मोहन राय को माना जाता है। किसको माना जाता है? राजा राम मोहन राय को माना जाता है। राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। कब की गई थी ब्रह्म समाज की स्थापना? 1828 ईस्वी में की गई थी। कब की गई थी? 1828 ईस्वी में की गई थी। सत्यार्थ प्रकाश की रचना की गई थी। सत्यार्थ प्रकाश की रचना की गई थी। आपको इसके बारे में बताना, सत्यार्थ प्रकाश की रचना की गई थी कब की गई? स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा की गई थी। कि कब की, किसके द्वारा की गई थी? स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा सत्यार्थ प्रकाश की रचना की गई थी। निम्न में से किसने कहा था कि अच्छा शासन स्वशासन का स्थानापन्न, एक सेकेंड, अच्छा शासन स्वशासन का स्थानापन्न नहीं है। कह रहा अच्छा शासन स्वशासन का स्थानापन्न नहीं है, तो ये बात किसने कही थी? इसका आंसर आपको देना है, किसने ये बात कही थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने कहा था। और उसके बाद शारदा मठ कौन थी? शारदा मठ कौन थी, तो इनके बारे में आपको बताना, बहुत फेमस है प्रश्न, कई बार पूछा जाता है, बिहार पीसीएस में पूछा गया, देखिए एक बार का यहाँ पे पब्लिश हुआ है। तो शारदा मठ कौन थी? शारदा मठ जल्दी से बता दिए, शारदा मठ कौन थी? तो सैंतीस का आपका आंसर जल्दी से बताइए। रामकृष्ण परमहंस की क्या थी? पत्नी थी। शारदा मणि कौन थी? रामकृष्ण परमहंस की पत्नी थी। निम्न में से कौन भारत का मार्टिन लूथर कहलाता है? भारत का मार्टिन लूथर किंग यानी भारत का मार्टिन लूथर कौन कहलाता है, इसके बारे में आपको बताना है। मार्टिन लूथर कौन कहलाता है? भारत का मार्टिन लूथर, तो आप कह देंगे स्वामी दयानंद सरस्वती को भारत का मार्टिन लूथर कहा जाता है। उन्नीसवीं शताब्दी में धर्म और सुधार आंदोलनों ने जनसंख्या के किस वर्ग को मुख्यतः आकर्षित किया था? कह रहा धर्म और सुधार आंदोलन जो थे वो जनसंख्या के किस वर्ग को सबसे ज़्यादा अपनी तरफ आकर्षित किए थे, अपनी तरफ केंद्रित किए थे, अपनी तरफ मतलब अट्रैक्ट किए थे? तो आप कहेंगे उदार रजवाड़े वर्ग, उदार रजवाड़े वर्ग को। और किसको किए थे? उदार रजवाड़े वर्ग को किए थे। कौन सा आपका है? उदार रजवाड़े वर्ग को किए थे। नहीं, एक सेकेंड, यहाँ पे देखते हैं फिर से, सॉरी।
19वीं शताब्दी के धर्म एवं सुधार आंदोलन में जनसंख्या के किस वर्ग को मुख्यतः आकर्षित किया था? कह रहा है धर्म और सुधार आंदोलन सबसे ज़्यादा किसको आकर्षित किया था, तो इसको आपको बताना है। और इसका आंसर हो जाता है आपका बुद्धिजीवी वर्ग को इन्होंने अट्रैक्ट किया था और किसको, नगरीय उच्च जातियों को इन्होंने अपनी तरफ अट्रैक्ट किया था। ठीक है, राजा राम मोहन राय की समाधि है। राजा राम मोहन राय जो है ये इंग्लैंड में इनकी मृत्यु हो जाती है और इंग्लैंड के ब्रिस्टल में इनकी समाधि है। तो कहाँ पे इनकी समाधि राजा राम मोहन राय की? इंग्लैंड के ब्रिस्टल में इनकी समाधि बनी है। निम्नलिखित को कालाक्रम के अनुसार से सेट करिए। कह रहा है कि चार लोग दिए गए हैं, उनके कालखंड के हिसाब से उन्हें अरेंज करना है। अरेंज करके उनका बताना है कि आंसर कौन सा सही होगा। तो आंसर सही होगा आपका सबसे पहले तुलसीदास सही है चौदह सौ कुछ ईस्वी, उसके बाद राजा राम मोहन राय सही है, उसके बाद आपके आ जाते हैं दयानंद सरस्वती और फिर स्वामी विवेकानंद सबसे लास्ट में आएंगे। तो इसके अकॉर्डिंग आपका आंसर हो जाता है एक दो चार और तीन। अठारह सौ तिरालीस के एक्ट पाँच में किस बात को गैर कानूनी बता दिया गया? तो कह रहा है कि अठारह सौ तिरालीस का जो एक्ट आया उसके खंड पाँच में किस बात को आया, एक्ट पाँच में किस बात को जो है गैर कानूनी बता दिया गया था। तो जल्दी से बताइए गैर कानूनी किसे बता दिया गया था? तो आप जानते हैं गुलामी को गैर कानूनी बता दिया गया था, गुलामी यहाँ पे गैर कानूनी हो गई थी। किसको भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है? ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके यूडीए में भी पूछा गया है, मेंस में भी पूछा गया है। तो आपको बताना भारतीय पुनर्जागरण का पिता किसे कहा जाता है, इसके बारे में आपको बताना है। तिरालीस का आंसर आप बता दिए, पुनर्जागरण का पिता किसे कहा जाता है? राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। भारत में नारी आंदोलन इनकी प्रेरणा से प्रारंभ हुई। कह रहा है भारत में नारी आंदोलन इनकी प्रेरणा से प्रारंभ हुई। किनकी प्रेरणा से, वो नीचे दी गई हैं, चार में से आपको बताना है कि किनकी प्रेरणा से प्रारंभ हुई नारी आंदोलन। और नारी आंदोलन ज्योतिबा बाई फूले की प्रेरणा से प्रारंभ हुई। आगे बढ़ जाते हैं, निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। ब्रह्म समाज एकेश्वरवाद का समर्थन करता है। आर्य समाज में शिक्षा के विकास को योगदान दिया। रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की। तो आपसे पूछ रहा है कौन सा सही है। तो सबसे पहले तो आप देखेंगे यहाँ पे ब्रह्म समाज एकेश्वरवाद का समर्थन करता है, तो ये बात आपकी क्या है, एकदम सही है। आर्य समाज में शिक्षा पे विकास पे जोर दिया गया था, ये भी बात सत्य है। और तीसरा रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद द्वारा की गई थी, ये भी बात सही है। कब की गई थी? अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में की गई थी। भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? ब्रह्म समाज के संस्थापक राजा राम मोहन राय थे। भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक आपसे पूछ रहा है, भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो जल्दी से बता दीजिए, केशव चंद्र सेन थे। कौन थे? केशव चंद्र सेन थे। वह बंगाली नेता कौन था जिसके सामाजिक धार्मिक सुधारों का विरोध किया और रूढ़िवादिता का समर्थन किया? कह रहा वह बंगाली नेता ऐसा कौन नेता था जिसने सामाजिक जो धार्मिक सामाजिक सुधार का आंदोलन हुआ था, विरोध हुआ, उसका उन्होंने विरोध किया जो आंदोलन था, और रूढ़िवादिता का समर्थन किया था कि रूढ़िवादिता ही सही है, जो हम रूढ़िवादी हैं वो रूढ़िवादी ही सही होना चाहिए। तो ये कौन कहा था, इसके बारे में आपको बताना है। तो ये राधाकांत देव हैं, उन्होंने ये बात कही थी। और उसके बाद आगे बढ़ जाते हैं, अगला प्रश्न आपका हो जाता है कि यहाँ पे ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन और आर्य समाज में क्या समानता थी? कह रहा ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन और आर्य समाज में क्या समानता थी, जिसके बारे में बताना है। तो ये तीनों तीनों ही राजनैतिक उद्देश्यों के लिए नहीं बने, लेकिन तीनों ने ही देशभक्ति की भावना के विकास को सहायता दी थी। ठीक है, राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित प्रथम संस्था कौन थी? राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित प्रथम संस्था कौन थी? आपको बताना है कि आत्मीय सभा थी या ब्रह्म समाज था, तो आपको ये बताना कौन सी उनकी प्रथम सभा थी। तो राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित प्रथम सभा कौन थी? आत्मीय सभा थी। कौन थी? आत्मीय सभा थी। आगे बढ़ जाते हैं, एक सेकेंड, ये कहाँ से आ जा रहा है बार बार। आगे बढ़ जाते हैं। भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर किसे माना जाता है? भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर किसे माना जाता है? राष्ट्रवाद का पैगंबर आपको बताना है किसे माना जाता है। भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर आपको बताना है किसे माना जाता है। तो इसका आंसर करिए, भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर राजा राम मोहन राय को माना जाता है। आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी? आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी? जल्दी से बता दीजिए, आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी? 1875 में हुई थी। निम्नलिखित संगठनों में से किसने शुद्धि आंदोलन का समर्थन किया था? शुद्धि आंदोलन का समर्थन किसने किया था? तो आपको बताना है शुद्धि आंदोलन का समर्थन किसने किया था? आर्य समाज ने किया था। और निम्नलिखित में से किसने महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज की स्थापना की थी? महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की थी? तो इसके बारे में आपको बताना है। प्रार्थना समाज की स्थापना आत्माराम पांडुरंग ने की थी। बहुजन समाज के संस्थापक कौन थे? बहुजन समाज का संस्थापक कौन था? बहुजन समाज का संस्थापक कौन था, इसके बारे में आपको बताना है। बहुजन समाज का मुकुंद राव पाटिल कौन थे? मुकुंद राव पाटिल जो है बहुजन समाज के संस्थापक थे। भारत में थियोसो, थियोसोफिकल सोसाइटी की सफलता मुख्यतः थी। थियोसोफिकल सोसाइटी की सफलता मुख्यतः थी, तो थियोसोफिकल सोसाइटी की सफलता मुख्यतः थी क्या थी? एनी बेसेंट के कारण क्यों थी? एनी बेसेंट के कारण यूडीए मेंस में पूछा गया है, तो सजग हो जाइए आप लोग। निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ बहत्तर में नेटिव मैरिज एक्ट को पारित कराने के महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? मेरिट जो यहाँ पे नेटिव मेरिट एक्ट आया था उसे पारित करने में किसकी महत्वपूर्ण भूमिका थी, इसके बारे में आपको बताना है। तो किसकी महत्वपूर्ण भूमिका थी? केशव चंद्र सेन की। किसकी महत्वपूर्ण भूमिका थी? केशव चंद्र सेन की महत्वपूर्ण भूमिका थी। नीचे कुछ दिए गए हैं, उन्हें मैच कराना है आपको, मैच करा के उसका आंसर बताना है। निम्नलिखित युग्मों में कौन सुमेलित है, तो इसके बारे में आपको बताना है कौन सा सुमेलित है यहाँ पे, तो इसके बारे में आपको बताना है। तो जल्दी से बता दीजिए। राजा राम मोहन राय ब्रह्म समाज सुमेलित नहीं, सॉरी यहाँ पे देखिए सुमेलित नहीं है, ये बताना है कौन सा सही नहीं। राजा राम मोहन राय ब्रह्म समाज सही है, स्वामी दयानंद सरस्वती आर्य समाज और स्वामी विवेकानंद रामकृष्ण मिशन सही है। यहाँ पे महादेव गोविंद रानाडे थियोसोफिकल सोसाइटी, तो ये आपका क्या है, गलत है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका कौन सा गलत होगा, तो आपका ये जो चूंकि नहीं वाला पूछा है इसलिए आपका यही सही हो जाएगा, बाकी सभी तीनों सही हैं। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना महादेव गोविंद रानाडे ने नहीं की थी, बल्कि किसने की थी? तो थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो आप जानते हैं मैडम एच पी ब्लाडेस ब्लावेट्सी ने की थी। निम्नलिखित में से किसने प्रमुख रूप से विधवा पुनर्विवाह के लिए संघर्ष किया और उसे कानूनी रूप से वैध बनाने में सफलता प्राप्त की? तो कह रहा है विधवा पुनर्विवाह के लिए किसने संघर्ष किया और उसे कानूनी रूप से वैध बना दिया, तो किसने इतना संघर्ष किया था उसके बारे में आपको बताना है। तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने। किसने किया था? ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने। शारदा अधिनियम के अंतर्गत लड़कियों और लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु क्रमशः कितनी निर्धारित की गई थी? तो लड़कियों और लड़कों की न्यूनतम आयु कितनी निर्धारित की गई थी? तो लड़कियों के लिए चौदह वर्ष थी और लड़कों के लिए कितनी थी? तो आपको बताना है। तो लड़कों के लिए अट्ठारह वर्ष थी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाता है। उसके बाद राजा राम मोहन राय को राजा उपाधि किसने दी थी? राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? तो अकबर द्वितीय ने दी थी। किसने दी थी? अकबर द्वितीय ने राजा राम मोहन राय को राज, राजा की उपाधि दी थी। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? अकबर द्वितीय ने दी थी। आगे बढ़ जाते हैं। अकबर प्रथम नहीं, अकबर द्वितीय ने दी थी। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है, एक सेकेंड बस इसको जूम कर लें। हम्म, हम्म, तो क्वेश्चन नंबर आपका सिक्सटी टू ए रहा। ब्रह्म समाज के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा से कथन सत्य है उसे आपको बताना है, सही कथन के बारे में बताना है और किसके ब्रह्म समाज के सही कथन के। इसमें मूर्ति पूजा का विरोध किया गया था। धार्मिक ग्रंथों की व्याख्या के लिए इसमें पुरोहित वर्ग को अस्वीकार किया गया। इसने एक इस सिद्धांत का प्रचार किया कि वेद त्रुटिहीन है। तो आपको बताना इसमें कौन सही है। केवल एक और दो सही है, बाकी तीसरा गलत है। आगे बढ़ जाते हैं। भारत का प्रथम आधुनिक पुरुष किसे माना जाता है? भारत का प्रथम आधुनिक पुरुष किसे माना जाता है? भारत का प्रथम आधुनिक पुरुष किसे माना जाता है? तो आप तुरंत कह देंगे राजा राम मोहन राय को माना जाता है। कहाँ पूछा गया? आरएएस में पूछा गया है। आगे बढ़ जाते हैं। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के समय रा, राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन यानी नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस का गठन किया गया था। इसके गठन के लिए उत्तरदायी कारण क्या था? इसके गठन का उत्तरदायी कारण आपको बताना है। आईएएस में पूछा गया प्रश्न है और इस प्रश्न को थोड़ा सा हम छोटा करेंगे क्योंकि आपको दिखाई नहीं पड़ रहा है। बंगाल क्षेत्र के विभिन्न सामाजिक सुधार ग्रुप संगठन किसी एक मंच पर एकत्रित होकर व्यापक हित में मांग पत्र सरकार के समक्ष प्रस्तुत करना चाहते थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अपने कार्यक्रम में सामाजिक सुधारों को नहीं करना चाहती थी, इसलिए प्रस्तुत उद्देश्य के लिए उन्हें अलग से संगठन बनाने का सुझाव दिया गया था। बहराम जी मालाबारी और एम जी रानाडे ने यह निश्चय किया कि देश के समस्त सामाजिक सुधार ग्रुप को एक संगठन के अंतर्गत लाना है। उपर्युक्त संदर्भ में विकल्प ए बी सी में दिए गए वक्तव्य में से कोई सही नहीं। तो आपको बताना कौन सही है कौन सही नहीं है, इसके बारे में आपको आंसर करना है। तो जल्दी से बता दीजिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर का। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन आपका सही है और कोई ऑप्शन यहाँ पे सही नहीं है। आगे बढ़ जाते हैं। निम्नलिखित समाज सुधारकों में से कौन संस्कृत भाषा में प्रवीणता के लिए जाना जाता है? यानी संस्कृत भाषा में कौन सबसे प्रवीण थे, उसे अपने प्रवीणता अपने विद्वता के नाम से जाने जाते हैं। तो यहाँ पे तीन जो हैं वो तीनों संस्कृत के प्रकांड विद्वान थे, जैसे कि यहाँ पे दयानंद सरस्वती, ईश्वरचंद्र विद्यासागर और राम चा राम मोहन राय, ये तीनों संस्कृत के प्रकांड विद्वान थे और तीनों अपनी विद्वता के कारण जाने जाते थे। The age of consent act किस वर्ष पारित हुआ था? The age of consent act किस वर्ष पारित हुआ था, इसके बारे में आपको बताना है। The age of consent act किस वर्ष पारित हुआ था? तो अठारह सौ इक्यानवे में पारित हुआ था। महाराष्ट्र में विधवा विधवा पुनर्विवाह हेतु अभियान का नेतृत्व किया था। महाराष्ट्र में विधवा पुनर्विवाह हेतु अभियान का नेतृत्व किसने किया था, तो इसके बारे में आपको बताना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो जल्दी से बता दीजिए कौन किया था। तो आप कहेंगे विष्णु परशुराम पंडित ने किया था। किसने किया था? विष्णु परशुराम पंडित ने किया था। और भारतीय राष्ट्रवाद का जनक किसे माना जाता है? भारतीय राष्ट्रवाद का जनक किसे माना जाता है? जल्दी से बता दीजिए, भारतीय राष्ट्रवाद का जनक किसे माना जाता है? तो भारतीय राष्ट्रवाद का जनक तीनों को माना जाता है, गोपाल कृष्ण गोखले, सुरेंद्र नाथ बनर्जी और बाल गंगाधर तिलक को। इसके बाद आगे बढ़ जाते हैं। दार उल उलूम की स्थापना की थी। दार उल उलूम दार उल उलूम की स्थापना की थी। किसने की थी दार उल उलूम की स्थापना? तो इसके बारे में आपको बताना है। सिक्सटी नाइन का मौलाना हुसैन अहमद ने। किसने की थी? मौलाना हुसैन अहमद ने। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? कह रहा कौन एक ऐसा है जो सुमेलित नहीं है, इसके बारे में आपको बताना है। प्रार्थना समाज आत्माराम पांडुरंग, आत्मीय समाज देवेंद्र नाथ टैगोर, भारतीय ब्रह्म समाज केशव चंद्र सेन और राधा राधा स्वामी सत्संग तुलसीराम। तो यहाँ पे कौन संबंधित नहीं है तो उसको आपको बताना है। तो आत्मीय सभा जो है ये देवेंद्र नाथ ठाकुर संबंधित नहीं है। आगे बढ़ जाते हैं। आत्मीय सभा किससे है? राजा राममोहन राय से है। और आगे बढ़ जाते हैं। विवेकानंद ने शिकागो में आयोजित पार्लियामेंट ऑफ वर्ल्ड्स रिलीजन्स में भाग लिया था। कब? मतलब स्वामी विवेकानंद विश्व के धर्म सम्मेलन में कब गए थे? तो अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में गए, अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में गए थे। नहीं, एक सेकेंड, एक कब गए थे? यहाँ पे देखिए कुछ गलत हो रहा है, एक मिनट। तो यहाँ पे आपका आंसर होता है, हाँ, स्वामी विवेकानंद शिकागो में आयोजित पार्लियामेंट ऑफ वर्ल्ड्स, अच्छा हाँ, कब गए थे? तो ये अठारह सौ तिरानवे में गए थे। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। निम्नलिखित में से किस प्रख्यात समाज सुधारक ने ज्ञान योग, कर्म योग तथा राजयोग नामक पुस्तकें लिखी? यानी तीन योग हैं, ज्ञान योग, कर्म योग तथा राजयोग नामक पुस्तकें किसने लिखी हैं, इसके बारे में आपको बताना है। तो ये स्वामी विवेकानंद की तीनों पुस्तकें हैं, ज्ञान योग, कर्म योग और राजयोग। 1924 का बंग, बंगाल का तारकेश्वर आंदोलन निम्न में से किसके विरुद्ध था? तारकेश्वर आंदोलन किसके विरुद्ध था, तो इसके बारे में आपको बताना है। और ये कब हुआ था? 1924 में हुआ था तारकेश्वर आंदोलन। तो इसके बारे में आपको बताना है कब हुआ था। मंदिरों में भ्रष्टाचार से संबंधित है ये। और उसके बाद निम्नलिखित में से किस समाज सुधारक ने 1826 में जूरी अधिनियम का घोर विरोध किया था? जूरी अधिनियम का घोर विरोध किया था, किसने किया था जूरी अधिनियम का घोर विरोध? तो आपको ये बताना है किसने किया था जूरी अधिनियम का घोर विरोध, तो वो है राजा राममोहन राय। और इस प्रकार से आपके धार्मिक और समाज सुधारक आंदोलन से संबंधित आपके 74 प्रश्न जो कि परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है आपके कराए गए हैं। आप इन्हें बार बार रिपीट कर लीजिए, सुन लीजिए, ताकि यहाँ से आने वाले प्रश्न आपके गलत ना हो। मुझे उम्मीद है कि आपको ये श्रृंखला पसंद आई होगी। पसंद आई है तो अपने दोस्तों को भी शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। फिर हम मिलते हैं किसी और video में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।